नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC Group D की कट ऑफ कम जाएगी, गुड न्यूज़ आई है, अभी अभी बड़ी खबर मिली है साथियों। और टीजीटी वालों के लिए भी यह वीडियो बड़ा स्पेशल रहने वाला है। अगर आप पूरी इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का विश्वसनीय चैनल जो लगातार युवाओं के हित में अपडेट उठाता रहता है और बेहतरीन अपडेट आप तक शेयर भी करता रहता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए अब मुद्दे की बात कर लेते हैं। ये न्यूज़ देख रहे होंगे साथियों, टीजीटी अभ्यर्थियों ने भर्ती जल्द पूरी करने के लिए सीएम के नाम ज्ञापन सौंपा है। लगभग कई जिलों में ये ज्ञापन सौंपा गया है और टीजीटी जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार रिजल्ट निकालने के लिए प्रयासरत भी हैं। लेकिन साथियों हमारे पास भी काफ़ी साथियों के कॉल भी आई जो हमारे मित्र हैं कि इसके ऊपर वीडियो बनाया जाए। और साथियों हम लगातार अगर कोई भी जायज़ मांग है उसके लिए मुद्दा उठाते हैं, वीडियो भी बनाते हैं। कल हम किसी कारणवश वीडियो नहीं बना पाए, लेकिन हमने इसके लिए वीडियो के साथ साथ साथियों दूसरी तरफ भी कोशिश की जाती है कि आपका जो समस्या का समाधान है वो जल्दी से जल्दी की जाए। तो इनपुट निकालने की कोशिश की थी साथियों, वो आपके लिए गुड न्यूज़ लेकर आ रही हैं। आपको पता है जो नेक्स्ट डेट है वो 20 नवंबर दी गई है केस की। अब साथियों जो इनपुट निकल के आया है कि ग्रुप डी वाले कैंडिडेट हैं वो लगातार मांग कर रहे हैं कि ग्रुप सी भर्तियां पहले पूरी की जाएं। उनकी मांग साथियों जायज़ भी है, लेकिन आपको पता है कि ग्रुप सी जो सीईटी के तहत भर्तियां होने वाली हैं उनका मामला दिसंबर माह में चला गया है। अगर एचएसएससी परमिशन लेती है मेंस एग्जाम की पहले, जो कि एडवोकेट जनरल ने कहा था, तो वो साथियों अलग प्रोसेस होगा और वो कब पूरा किया जाता है उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो तभी आपको बताई जाएगी। जब तक पुख्ता इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती तब तक हम शेयर नहीं करते। लेकिन साथियों एचएसएससी फिलहाल क्या कर सकती थी, उसी मुद्दे को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है कि टीजीटी की जो भर्ती है वो नवंबर माह में कंप्लीट कर ली जाए, क्योंकि टीजीटी के जो चौहत्तर सौ इकहत्तर कैंडिडेट हैं इन्होंने भी ग्रुप डी का एग्जाम दिया है और आपको पता है जो टीचर लेवल की तैयारी कर रहा है वो ग्रुप डी में भी टॉप के ऊपर ही आपको मिलेगा। यानी कि अगर टीजीटी भर्ती कंप्लीट की जाती है तो भी ग्रुप डी वालों को फायदा होने वाला है, ग्रुप डी की कट ऑफ कम जाने वाली है। चाहे एक नंबर का फर्क पड़े, चाहे आधे नंबर का फर्क पड़े, या जो भी फर्क पड़ेगा, कुछ ना कुछ साथियों टीजीटी की भर्ती पूरी होने से फर्क जरूर पड़ेगा, ये आप कंफर्म मानिएगा। तो साथियों टीजीटी भर्ती वालों के लिए गुड न्यूज़ है और हम लगातार उन युवाओं के पक्ष में भी हैं जो भर्ती पूरी कराने की मांग कर रहे हैं। लगातार आपका मुद्दा हम आगे भी पहुंचाते रहेंगे साथियों। ये युवा शांतिपूर्वक तरीके से लगातार प्रयासरत भी हैं।
तो जहां भी हमारे सपोर्ट की ज़रूरत है हम साथियों आपका सपोर्ट ज़रूर करेंगे। लेकिन फ़िलहाल जो गुड न्यूज़ आ रही है वो ये है कि टीजीटी भर्ती को नवंबर माह में कंप्लीट करने की जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है और उसके बाद ही ग्रुप डी की भर्ती पूरी की जाएगी। यानी कि ग्रुप डी की भर्ती जिस जैसी इन्फॉर्मेशन मिल रही है वो दिसंबर में जाती हुई, ग्रुप डी का रिजल्ट है वो दिसंबर से पहले नहीं आएगा, ऐसी इन्फॉर्मेशन दी जा रही है। पहले टीजीटी भर्ती होगी, उसके बाद ही ग्रुप डी की जो भर्ती है उसके ऊपर प्रयास किया जाएगा। और अगर सीईटी मेंस वाला मामला सुलझता है, यानी कि जो एग्ज़ाम्स की परमिशन मिलती है, तो वो तो साथियों फिर ग्रुप सी भर्ती और जो बत्तीस हज़ार पदों के ऊपर भर्ती है वो भी पूरी करवाने की कोशिश की जाएगी। लेकिन वहाँ तो पेच फंस गया है। फिलहाल टीजीटी भर्ती को पूरी करने की प्रयास है वो आयोग ने शुरू कर दिए हैं। ऐसे ही और कोई अपडेट मिलेगा वो भी आप तक शेयर करेंगे। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।